Hello to all, welcome to PlusMinus. तो हम डिस्कस कर रहे हैं DSSSB TGT Computer Science के लिए क्रैश कोर्स और लास्ट क्लास में हमने चैप्टर वन HTML पर बेस्ड MCQ क्वेश्चन डिस्कस करे थे, जिसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी थे और इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी थे। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं आज की क्लास में चैप्टर नंबर टू CSS की। तो हमारी एप्लीकेशन पर थियोरेटिकली क्रैश कोर्स चल रहा है, जिसके अंदर हमने अभी तक HTML CSS complete किया है and currently we are working on digital electronics. इसके बाद हम बात करेंगे डेटा स्ट्रक्चर्स की। तो ऐप पे हम पढ़ रहे हैं थ्योरी वाइज और यहाँ पे हम उन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के MCQs लगा रहे हैं। इससे ज़्यादा MCQs की जो PDF है वो आपको एप्लीकेशन पे भी मिल रही है। ठीक है, तो I hope आपको हेल्प हो रही होगी और जो स्टूडेंट्स अच्छे से थ्योरी पढ़ के आए हैं उन्हें अब इन क्वेश्चंस में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को। अगर आपको एप्लीकेशन पे जाके कोर्स परचेज करना है for DSSSB TGT Computer Science, तो आप एट ट्रिपल नाइन में इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं, जिसके अंदर रिकॉर्डेड लेक्चर्स के साथ साथ प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज भी मिलेगी आपको और उसके साथ साथ 500 प्लस जीके के PYQs मिलने वाले हैं। लेकिन अगर आपको सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्डेड लेक्चर्स चाहिए तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं discount code that is TGT three hundred. इसका इस्तेमाल करके आपको फ्लैट थ्री हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्डेड लेक्चर्स और 500 प्लस MCQs मिलेंगे, PYQs for GK and no test series is included. ठीक है, तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं। हमारी ऐप का नाम है PlusMinus Exam Prep app. इसको आप जाके गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। चलते हैं आगे। अगर आपको आज की क्लास पसंद में आती है तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इसी के साथ साथ इसे शेयर भी करें सभी फ्रेंड्स के साथ जो भी तैयारी कर रहे हैं इस अपकमिंग एग्जाम की। तो क्वेश्चन नंबर वन डिस्कस करते हैं, क्या है from CSS chapter. First is which of the following category of style sheet can be used to change the look of the entire website by changing one file CSS? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। हमने three types of CSS discuss किया था, जिसके अंदर we have studied internal, inline and external CSS। क्या बोला है, ऐसी कौन सी कैटेगरी है स्टाइल शीट की जिसका इस्तेमाल करके एक ही बारी में आप इंटायर वेबसाइट वेबसाइट का जो लुक है, जो उसका लेआउट है, स्ट्रक्चर है, वो चेंज कर सकते हैं। सिर्फ आपको एक ही CSS file में चेंजेस करने पड़ेंगे। सो, इसका आंसर है एक्सटर्नल CSS। ठीक है, the right answer is external CSS and I hope आपको इसका सिंटेक्स भी पता होगा। क्या होता है सिंटेक्स? इसके अंदर हम इस्तेमाल करते हैं लिंक टैग का। Link REL is the attribute equals to, यहाँ पे आप लिखते हैं स्टाइल शीट इसके बाद जो टाइप एट्रीब्यूट है इसकी वैल्यू हम सेट करते हैं टेक्स्ट स्लैश सी एस एस, और यहाँ पे एचरेफ के अंदर हम उस particular external style sheet file का लिंक देते हैं जो आपको लिंक करनी है। मान लेते हैं उस फाइल का नाम है style dot C S S, style dot C S S, ठीक है, इस तरीके से। तो करना क्या होता है, हमें इस पर्टिकुलर, अ, स्टेटमेंट को अपने हेड टैग के अंदर इंक्लूड करना होता है, हेड टैग के अंदर इंक्लूड करना होता है, जिससे कि हम एक्सटर्नल स्टाइल शीट को यूज कर सकते हैं। तो इस टाइम पर हमारी एच टी एम एल फाइल के अंदर सिर्फ और सिर्फ एच टी एम एल कोड होगा और जो हमारी सी एस एस फाइल है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सी एस एस का कोड होगा, और इसे हम यहाँ पे डबल कोट्स बंद भी करने हैं, इस तरीके से इंक्लूड करवा लेंगे, ठीक है। तो ये आपको सिंटेक्स पता होना चाहिए। I hope आपको ये क्लियर होगा। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट is, तो यहाँ पे option number 4 is the right answer. तो यहाँ पे एक चीज और है, इस आर ई एल की फुल फॉर्म होती है रिलेशनशिप, ठीक है। रिलेशनशिप जो हमने एक्सटर्नल फाइल यहाँ पे लगाई है उसका क्या रिलेशनशिप है हमारी पर्टिकुलर H T M L file के साथ, तो क्या है कि वो उसकी स्टाइल शीट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Next is which of the following category of C S S is defined in the head section of H T M L page within a style element. इनमें से ऐसी कौन सी कैटेगरी ऑफ सी एस एस है जिसे हम हेड सेक्शन के अंदर डिफाइन करते हैं स्टाइल एलिमेंट के भी अंदर। तो हेड सेक्शन के अंदर हम एक्सटर्नल सी एस एस को भी डिफाइन करते हैं, लेकिन यहाँ पे स्टाइल एलिमेंट या स्टाइल टैग की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, डायरेक्टली हम लिंक टैग का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें इस वाले क्वेश्चन की, तो यहाँ बोला है हेड सेक्शन के अंदर स्टाइल एलिमेंट के अंदर किसे करते हैं। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D, internal CSS. Internal CSS के अंदर हम क्या करते हैं, स्टाइल टैग का इस्तेमाल करते हैं हेड सेक्शन के अंदर। एग्जाम्पल, हमने यहाँ पे हेड सेक्शन लगाया, इसके अंदर आप स्टाइल टैग लगाएँगे, ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए हम चाहते हैं कि जो हमारी बॉडी है उस पे बैकग्राउंड कलर लग जाए, तो body is the name of the element, H T M L element, और background colour is the name of the property, background colour, ठीक है। और यहाँ पे हमने सेट कर दिया येलो। तो इस तरीके से हमने, और यहाँ पे हमें स्टाइल टैग को बंद करना पड़ेगा पहले, and then after that we have to close head tag. तो इस तरीके से ये सिंटेक्स है इंटरनल सीएसएस का।
इंटरनल सीएसएस का। इसका इस्तेमाल करके आप एक पर्टिकुलर वेब पेज पे जितने भी आपके पास टैग्स हैं, जिन पे भी आप लेआउट जिनका चेंज करना चाहते हो, स्टाइलिंग चेंज करना चाहते हो, वो एक साथ एक साथ कर सकते हो उसी पर्टिकुलर पेज के रिस्पेक्ट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। Next is the very basic question, what is CSS stands for? तो आप जानते हैं इसकी फुल फॉर्म क्या है, कास्केडिंग स्टाइल शीट्स है, कास्केड स्टाइल शीट है, कलर स्टाइल शीट है, या फिर कलर स्टाइल शीट है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बताइए, ए होगा या बी होगा? Option number A is absolutely correct, cascading style sheets, ठीक है, option number A is correct, cascading style sheets. अब यहाँ पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं सीएसएस के बारे में। तो एक्चुअली में कास्केडिंग स्टाइल शीट्स का मेन रोल क्या है, ये एक स्टाइल शीट की लैंग्वेज होती है जिसका इस्तेमाल करके हम अपने डॉक्यूमेंट की प्रेजेंटेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जो डॉक्यूमेंट हमारा एचटीएमएल लैंग्वेज में लिखा गया है उसमें हम सीएसएस अप्लाई करके उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट का जो लेआउट है, जो स्टाइलिंग है, वो और इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। So for that purpose we are using CSS because HTML का इस्तेमाल करके हम लिमिटेड ही स्टाइलिंग कर सकते हैं। अगर हमें और इन्हेंस करना है अपनी वेबसाइट को और अट्रैक्टिव बनाना है और इफेक्टिव बनाना है, सो उसके लिए हम सीएसएस का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Next is what is the correct syntax for referring the external CSS। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, हमने फर्स्ट क्वेश्चन में ही इस क्वेश्चन को कवर कर लिया है। तो करेक्ट सिंटेक्स पूछा है एक्सटर्नल सीएसएस को लगाने का, तो क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर बी तो गलत है because यहाँ पे लिंक टैग ही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी भी गलत है, ऑप्शन नंबर ए या डी चेक कर लेते हैं अब, ठीक है। तो ए बी ए हो सकता है लेकिन डी तो पॉसिबल ही नहीं है, है ना। अगर ये नन होता तो इट मे बी पॉसिबल, ये इसका आंसर हो सकता था, लेकिन ऑल द अबव तो हो ही नहीं सकता। अब ए देखते हैं, ए क्या है, link R E L equals to style sheet, type is equal to text slash C S S, H ref is equal to my style dot C S S. बिल्कुल करेक्ट सिंटेक्स है एक्सटर्नल स्टाइल शीट को इंक्लूड करने के लिए, ठीक है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, एच रेफ में क्या आता है, वो फाइल का नाम जिसे आपको यहाँ पे इंक्लूड करवाना है। आगे बढ़ते हैं, next is CSS comments are placed within the dash, ठीक है। तो यहाँ बोला है अगर हमें सीएसएस फाइल के अंदर कमेंट्स लगाने हैं तो किस तरीके से आप कमेंट लगा सकते हो। देखो आपको पता होना चाहिए कि हर एक लैंग्वेज के अंदर कमेंट होता है। कमेंट का मेन मोटिव ये है कि यूजर की अंडरस्टैंडिंग के लिए अगर वो कोई इंफॉर्मेशन को मार्क करना चाहता है कि फॉर द फ्यूचर पर्पस, तो वो कर सकता है, ठीक है, अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए। या फिर आप बोल सकते हो कि डॉक्यूमेंट की रीडेबिलिटी इनहेंस करने के लिए कमेंट्स डाले जाते हैं। तो एचटीएमएल में कमेंट का अलग तरीका है, लेकिन सीएसएस में कमेंट का एक अलग तरीका है, आपको दोनों पता होना चाहिए। तो यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले एचटीएमएल में कमेंट्स कैसे डालते हैं। HTML comments.
ठीक है, तो एचटीएमएल में कमेंट डालने के लिए आप इस्तेमाल करते हैं एक्सक्लेमेटरी मार्क, दो हाइफन, बीच में आप कमेंट लिखते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे सिंगल लाइन कमेंट लिखिए या फिर मल्टी लाइन कमेंट लिखिए, दो हाइफन लगाते हैं, इस तरीके से लिखते हैं। ठीक है, तो ये तरीका है एचटीएमएल कमेंट को डालने का। अब अगर हम सीएसएस के अंदर कमेंट डालना चाहते हैं तो क्या तरीका है? सीएसएस के अंदर कमेंट डालने के लिए हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा इस तरीके से, स्लैश स्टार, और यहाँ पे आप कमेंट लिखिए और क्लोज करने के लिए स्टार स्लैश। ठीक है, तो जो आपका स्टाइल टैग है, स्टाइल टैग को हम स्टार्ट करेंगे, क्लोज करेंगे, बीच में जो भी स्टेटमेंट्स आपको लिखनी है वो लिखिए, और जहां पे भी कमेंट अप्लाई करना है वहां पे आप इस सिंबल का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे मल्टी लाइन कमेंट भी काम करेगा और सिंगल लाइन कमेंट भी काम करेगा, सेम ही सिंबल है। जिस तरीके से आप सी या सी प्लस प्लस के अंदर कमेंट लगाते हैं मल्टी लाइन कमेंट, वही तरीका है ये। ठीक है, तो यहाँ पे option number B is the right answer. C और सी प्लस प्लस में मल्टी लाइन कमेंट हमारा इस तरीके से लगता है, मल्टी लाइन कमेंट, और सिंगल लाइन कमेंट के लिए हम सिंपली दो स्लैश का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, टू फॉरवर्ड स्लैशेस। लेकिन यहाँ पे सिंगल लाइन कमेंट हो या मल्टी लाइन कमेंट हो, सीएसएस के अंदर दोनों ऑप्शन नंबर बी से ही लगने वाले हैं, इस चीज का आपको ध्यान देना है। ठीक है, मल्टी लाइन कमेंट। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्या है देखो, to make a text italic which CSS property is used. अगर आपको अपने टेक्स्ट को इटैलिक बनाना है तो कौन सी पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का आप इस्तेमाल करने वाले हो? बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है। देखो, हमने डिस्कस किए थे फॉन्ट की प्रॉपर्टी, तो फॉन्ट की प्रॉपर्टी में हमने डिस्कस करी थी font style property. Font style property का इस्तेमाल करके आप किसी भी टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हो। ठीक है, किसी भी टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हो। तो मान लीजिए मुझे किसी पैराग्राफ को इटैलिक करना है, तो हमने लिखा पी टैग और यहाँ पे आप इस्तेमाल करेंगे फॉन्ट हाइफन स्टाइल प्रॉपर्टी का और इसकी वैल्यू सेट कर देंगे हम इटैलिक, इस तरीके से। तो हमने अप्लाई कर दिया फॉन्ट स्टाइल प्रॉपर्टी। ठीक है, इसके अलावा फॉन्ट स्टाइल की कौन-कौन सी वैल्यू होती है? इसके अलावा फॉन्ट स्टाइल की वैल्यू ऑब्लिक हो सकती है एंड नॉर्मल भी हो सकती है। ठीक है, तो इस चीज का ध्यान देना। बढ़ते हैं आगे, तो यहाँ पे option number C is absolutely correct, font style होगा। फॉन्ट फैमिली तो बेसिकली हमारे फॉन्ट का जो टाइप है, जैसे कैलिबरी है, एरियल है, टाइम्स न्यू रोमन है, उसके लिए होता है। और जो फॉन्ट है ये हमारी शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी है जो सभी के लिए इस्तेमाल में आ सकती है। एक साथ अगर आपको साइज चेंज करना है, स्टाइल चेंज करना है, फैमिली चेंज करनी है, तो इसके लिए शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर सकते हो, फॉन्ट। ये सब हमने कर रखा है हमारे थ्योरी नोट्स के अंदर। तो अगर आपने अच्छे से पढ़े हैं नोट्स तो आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं आएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is in how many ways can CSS be added to HTML। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, कितने तरीके से हम सीएसएस को ऐड कर सकते हैं एचटीएमएल के अंदर। सो थ्री वेज है एचटीएमएल के अंदर सीएसएस को ऐड करने का। कौन कौन सा है? नंबर वन, आप बॉडी टैग के अंदर, बॉडी टैग के अंदर स्टाइल एट्रीब्यूट का इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब बॉडी टैग के अंदर स्टाइल एट्रीब्यूट का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी टैग के साथ, तो उस टैग पे ये स्टाइल एट्रीब्यूट लग जाएगा और सीएसएस अप्लाई हो जाएगी। ठीक है। सेकंड is, second तरीका क्या होता है कि आप हेड टैग के अंदर, हेड सेक्शन के अंदर या हेड टैग के अंदर स्टाइल टैग का इस्तेमाल करें, स्टाइल टैग का इस्तेमाल करें और जिस भी एलिमेंट पे आपको सीएसएस अप्लाई करनी है आप कर सकते हैं। थर्ड वे क्या होता है? थर्ड वे इज कि आप यहाँ पे हेड टैग के अंदर ही, हेड टैग के अंदर ही लिंक टैग का इस्तेमाल करें, लिंक टैग का इस्तेमाल करें, जिसकी हेल्प से आप एक्सटर्नल सीएसएस फाइल की लिंकिंग कर सकते हो। ठीक है, लिंक टैग का। तो ये तीन तरीके हैं सीएसएस को एचटीएमएल में इंक्लूड करवाने के। I hope आपको ये थ्री वेज पता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्या है। What does padding 50 pixel 20 pixel specifies. तो आपको मैंने ज़रूर से बताया था पैडिंग और मार्जिन प्रॉपर्टीज के बारे में। तो अगर आपको पैडिंग सेट करनी है तो क्या तरीका बताया था पैडिंग सेट करने के लिए? आपको पता है यहाँ पे चार पॉसिबल वैल्यू हो सकती है इस प्रॉपर्टी की। कौन कौन सी आपको यहाँ पे मिल सकती है? Top padding, right padding, bottom padding and left padding. But यहाँ पे सिर्फ दो ही वैल्यूज है। किस तरीके से बताया था मैंने, याद होगा आपको। देखो पैडिंग लिखा, पैडिंग और मार्जिन में मेन डिफरेंस क्या है ये भी हमने किया था। ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है 25 पिक्सल, इसके बाद, अ, 20 pixel, 35 pixel and 40 pixel, and में सेमीकोलन लगा रखा है, इस तरीके से लिखा हुआ है। तो इसमें जो फर्स्ट वैल्यू है ये दिखाता है टॉप पैडिंग को, सेकंड वैल्यू है जो ये दिखाता है राइट पैडिंग को, थर्ड वैल्यू शो करती है बॉटम पैडिंग को। इस तरीके से मार्जिन में भी यही होता है, top margin, right margin, bottom margin and left margin. ठीक है, इस तरीके से होता है। लेकिन यहाँ पे इस क्वेश्चन में सिर्फ दो ही वैल्यू दी हुई है, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? Top padding is 50 pixel, bottom padding is 20 pixel, right padding is 20 pixel, या फिर बोथ ए एंड सी। ठीक है, बोथ ए एंड सी भी हो सकता है। देखो क्या होगा, अगर आपको सिर्फ यहाँ पे दो ही वैल्यू दी हुई है तो इसमें क्या होगा, इस क्वेश्चन के अंदर जो हमारा 50 पिक्सल है, 50 पिक्सल जो है ये हमारा टॉप के लिए भी है और बॉटम के लिए भी है, और जो हमारे पास 20 पिक्सल है ये हमारे पास राइट के लिए भी है एंड लेफ्ट के लिए भी है। ठीक है, जैसे यहाँ पे दो ही वैल्यू लिखी हुई है तो पहली वैल्यू को मान लेंगे टॉप की, दूसरे को मान लेंगे राइट की। अब आगे कुछ नहीं है तो दोबारा से 50 को ही मान लेंगे बॉटम के लिए है और 20 को मान लेंगे लेफ्ट के लिए। तो इस तरीके से 50 पिक्सल हमारे दोनों पैडिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है, टॉप पैडिंग को भी और बॉटम पैडिंग को भी। 20 पिक्सल हमारी राइट और लेफ्ट पैडिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे टॉप पैडिंग 50 पिक्सल है, बिल्कुल ठीक बात है, और राइट पैडिंग क्या है, 20 पिक्सल है, ये भी ठीक बात है। तो option number D is absolutely correct. ठीक है, तो यहाँ पे option number D is absolutely correct, इसका आपको आइडिया होना चाहिए। ठीक है, लेकिन यहाँ पे इस चीज का भी ध्यान देना है आपको कि इस तरीके से आपसे पूछ सकता है। यहाँ पे अगर आपसे पूछ लेता कि, अ, बॉटम और लेफ्ट पैडिंग की वैल्यूज क्या है, तो आपको यहाँ पता होना चाहिए कि बॉटम की कितनी है, 50 पिक्सल है, और लेफ्ट की कितनी है, 20 पिक्सल है। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is choose the CSS property that can be used for collapsing the borders between table cells. आपको बताया था आप बॉर्डर को कोलैप्स कर सकते हो या फिर बॉर्डर को सेपरेट सेपरेट भी कर सकते हो। अगर आपको सेल वाइज लगाने हैं सेपरेट बॉर्डर लगा सकते हो या फिर एक कॉमन ही बॉर्डर आप लगा सकते हो। मतलब आपने सेपरेट बॉर्डर को कोलैप्स कर दिया तो उसके लिए किस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे बॉर्डर के अंदर। तो यहाँ पे नाम से ही क्लियर है, कोलैप्स करना है तो border hyphen collapse property is the right answer. ठीक है, इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके आप टेबल सेल्स के अंदर जो आपका बॉर्डर है उसे कोलैप्स कर सकते हैं। I hope यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा। ये सारी प्रॉपर्टी हम ऑलरेडी पढ़, पढ़ के आए हैं। अगर आपने नहीं पढ़ी है तो जरूर से इन प्रॉपर्टीज को पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही क्वेश्चन लगाने में फायदा होने वाला है। बढ़ते हैं आगे। Next is how do we make each word in a text starts with a capital letter. अगर आपको अपने टेक्स्ट में जितने भी वर्ड है उन सारे वर्ड के फर्स्ट लेटर को कैपिटल करना है तो क्या प्रॉपर्टी का आप इस्तेमाल करने वाले हैं। ऑप्शंस क्या है, text transform capitalise, text transform capital, text transform upper case. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर, बताइए ए या B? A is correct. Upper case से तो आपके सारे के सारे लेटर ही अपर हो जाएँगे, मतलब आपके अपर वाले केस में आ जाएँगे, तो उसका हमें यूज नहीं करना, सारे ही कैपिटल हो जाएँगे उसमें तो कोई फायदा नहीं है हमें, हमें सिर्फ फर्स्ट लेटर कैपिटल करना है, तो उसके लिए इस्तेमाल करेंगे text transform capitalise. Text transform basically तीन वैल्यूज लेता है, ठीक है, तीन नहीं चार लेता है बेसिकली। एक तो होती है नन, एक होती है अपर केस, और यहाँ पे अपर केस में स्पेस भी नहीं आता बीच में। एक होती है लोअर केस और एक होती है कैपिटलाइज। अगर आपको हर एक वर्ड का फर्स्ट फर्स्ट लेटर कैपिटल करना है, so for that you need to use capitalise value of text transform property. ठीक है, अगर लोअर केस में करना है तो लोअर केस, और सारे कैपिटल करने हैं तो अपर केस। ये इसका राइट आंसर होने वाला है। ठीक है, next question is which of the following is are the state of the links in CSS. ठीक है, इनमें से कौन सी स्टेट ऑफ लिंक है बताया है यहाँ पे। Options are a link, a visited, a hover या फिर ए एक्टिव। तो यहाँ पे सारे के सारे ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट है। यही पॉसिबल स्टेट होती है हमारे लिंक्स की। कौन कौन सी होती है, या तो नॉर्मल लिंक होगा, या फिर वो हमने विजिट कर लिया होगा, या उस पर होवर कर रहे हैं माउस से, या वो एक्टिव होगा, या फिर ऑल the above. तो यहाँ पे option number E is correct. अगर हमें किसी भी स्टेट पे कोई प्रॉपर्टी लगानी है सीएसएस की तो हम लगा सकते हैं यहाँ पे। उसके लिए आपको ये रिस्पेक्टिव पर्टिकुलर स्टेट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसी का इस्तेमाल करके आप यहाँ पे फर्दर सीएसएस को अप्लाई कर सकते हैं। I hope इतना क्लियर होगा आपको। बढ़ेंगे आगे, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो ये सारे के सारे आपको स्टेट पता होने चाहिए। दोबारा देख लो, अगर ए लिंक है तो मतलब नॉर्मल है और अनविजिटेड लिंक है। अगर ए विजिटेड है तो आपने उस पर्टिकुलर लिंक को विजिट कर लिया है। अगर ए होवर है, इसका मतलब क्या है कि यूजर ने माउस का इस्तेमाल करके उस पर्टिकुलर, अ, लिंक के ऊपर माउस को वो लेके गया है, जिसके होवर करने से एक इवेंट क्रिएट हो गया है। ए एक्टिव का मतलब क्या है कि ये वो लिंक है जिस टाइम पे आपने उस लिंक को क्लिक कर दिया है, उसे एक्टिव कर दिया है। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is how do we make the text bold using CSS property. अगर आपको टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो किस प्रॉपर्टी का आप इस्तेमाल करेंगे? Options are font bold, font weight bold, style bold या फॉन्ट स्टाइल बोल्ड। ठीक है, फॉन्ट स्टाइल तो आपका होता ही नहीं बोल्ड के लिए, फॉन्ट स्टाइल आपका होता है इटैलिक के लिए। Font weight is right answer, font weight colon bold, ये बिल्कुल ठीक आंसर है। इसका इस्तेमाल करके हम अपने टेक्स्ट को बोल्ड इफेक्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, बात करें अगले क्वेश्चन की। Next is what is the correct CSS syntax. इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट सीएसएस सिंटेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है? H two colon colour equals to black, तो ये बिल्कुल रॉन्ग है because equals to का इस्तेमाल हम नहीं करते हैं इसके अंदर। और यहाँ पे डिक्लेरेशन ब्लॉक को बनाने के लिए करली ब्रेसेस भी नहीं है। H two semi colon colour colour black, ये भी गलत है।
इसके बाद H two colour equals to black then bracket में बॉडी, ये भी गलत है। Last is H two declaration block colour black, ये बिल्कुल ठीक है आपका, ठीक है। इस तरीके से हम लगाते हैं। हालांकि यहाँ पे ब्लैक को भी हम डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे और यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे तब जाके हमारा आंसर बनेगा। लेकिन यहाँ पे जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर बन रहा है इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग वो बन रहा है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how do we change the font of a text element. अगर आपको किसी भी टेक्स्ट एलिमेंट का फॉन्ट चेंज करना है तो कैसे करोगे? Font family, font, font text तो कुछ होता ही नहीं है, फॉन्ट एलिमेंट नहीं। The option is option number A is correct. Font family का इस्तेमाल करके आप किसी भी टेक्स्ट का फॉन्ट चेंज कर सकते हो। मतलब जैसे मान लेते हैं अगर हमें आ, किसी पैराग्राफ का फॉन्ट चेंज करना है तो आप लिखेंगे फॉन्ट फैमिली और इसके बाद आपने लिखा Times New Roman, Times New Roman, इस तरीके से। तो इसके इस्तेमाल से क्या हो जाएगा, आपका जो फॉन्ट स्टाइल है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है, उसका जो फॉन्ट है वो बदल जाएगा। अगर आपको एक ही साथ मल्टीपल फॉन्ट फैमिलीज को डिफाइन करना हो तो कैसे करोगे? तो आप क्या करोगे, सिंपली यहाँ पे कॉमा का इस्तेमाल करोगे और इसी के आगे नेक्स्ट लिख दोगे। जैसे मान लो आपने कैलिबरी लगाना है तो वो लगा सकते हो, या फिर अगर आपको सैंस सेरिफ लगाना है तो वो लगा सकते हो। एक साथ आप मल्टीपल फॉन्ट फैमिलीज को भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। Next is how do display hyperlink without underline. आपको पता है कि हाइपरलिंक जो होता है उसके अंदर बाय डिफॉल्ट अंडरलाइन आती ही आती है। अगर आपको उसकी अंडरलाइन को हटाना है तो किस पर्टिकुलर ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे? तो यहाँ पे लिखा हुआ है A for the anchor tag, मतलब हाइपरलिंक के लिए टेक्स्ट डेकोरेशन नो अंडरलाइन करनी है। यहाँ पे टेक्स्ट डेकोरेशन नो अंडरलाइन, या फिर B is A decoration no underline, C is A text decoration none, या फिर ए टेक्स्ट डेकोरेशन ऑफलाइन। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस पर डबल स्टार मार्क लगा लो, ये क्वेश्चन आ सकता है। अगर आप चाहते क्या हो कि हाइपरलिंक जो है विदाउट अंडरलाइन आए, आप जानते हो हाइपरलिंक के अंदर क्या होता है, अंडरलाइन आता है वो, और अगर वो हमने विजिट नहीं किया है तो वो ब्लू कलर का आता है और अंडरलाइन आता है। अगर आपको उसकी अंडरलाइन हटानी है तो आप इस्तेमाल करेंगे ऑप्शन नंबर सी का, आपको टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके इसकी वैल्यू को नन सेट करना है। टेक्स्ट डेकोरेशन की वैल्यू हो सकती है या तो नन, या फिर इसकी वैल्यू हो सकती है ओवरलाइन, अंडरलाइन या फिर लाइन थ्रू। ये पॉसिबल वैल्यूज है टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी की, ठीक है। तो आपको आपको नन करना है, नो अंडरलाइन कुछ नहीं होता, आपको यहाँ पे सिंपली नन कर देना है। इस चीज का ध्यान देना है, गलती से भी नो अंडरलाइन वाला जो ऑप्शन नंबर ए है ये आपको लगा के नहीं आना है, ठीक है। तो यहाँ पर चार पॉसिबल वैल्यू होती है टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी की, जिसे हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। I hope यहाँ पे आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। Next is how do you change the text colour of an element. किसी एलिमेंट का टेक्स्ट कलर चेंज कैसे करेंगे, क्या प्रॉपर्टी यूज करेंगे, टेक्स्ट हाइफन कलर या फिर एलिमेंट कलर या फिर कलर या फिर ऑल ऑफ these. तो इसका answer option number C colour है, ठीक है। इसका answer option number C colour है। कैसे करते हैं, जैसे मान लेते हैं आपको किसी, आ, किसी पर्टिकुलर एलिमेंट का कलर चेंज करना है, ठीक है। सो लेट सपोज हमें एच फोर का कलर चेंज करना है, तो आपने इस तरीके से लिखा कलर कॉलन और यहाँ पे इसकी वैल्यू आपने ब्लू सेट कर दी इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे एक पॉइंट और है, हमने टेक्स्ट प्रॉपर्टी करी थी, उसके अंदर टेक्स्ट अलाइन नाम की एक प्रॉपर्टी करी थी। इसकी पॉसिबल वैल्यू क्या क्या हो सकती है, लेफ्ट अलाइन कर सकते हो आप टेक्स्ट को, राइट अलाइन कर सकते हो आप इसे, सेंटर अलाइन कर सकते हो, और एक और ऐड कर लेना that is justify भी आप इसे कर सकते हो, ठीक है। ये मैंने शायद ऐड नहीं किया था, जस्टिफाई भी इसे आप कर सकते हो। तो फोर पॉसिबल वैल्यू है टेक्स्ट अलाइन एट्रीब्यूट की, ठीक है। बढ़ेंगे आगे, बात करेंगे तो यहाँ पे फोर पॉसिबल वैल्यूज है टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी की। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Next is which HTML tag is used to define internal style sheet. Internal style sheet का यूज करने के लिए किस पर्टिकुलर टैग का इस्तेमाल करते हैं, स्टाइल, सीएसएस, स्क्रिप्ट या फिर लिंक। लिंक तो करते हैं एक्सटर्नल के लिए, स्क्रिप्ट हम करते हैं जावास्क्रिप्ट के लिए, सीएसएस कोई टैग होता नहीं है, style is the right answer, ठीक है। हेड सेक्शन के अंदर स्टाइल टैग का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम इंटरनल सीएसएस को ऐड कर सकें, जो किसी एक पेज से जुड़े हुए सारे लेआउट को सेट कर सकते हैं और एक पेज से जुड़े हुए स्ट्रक्चर को चेंज कर सकते हैं, उसके स्टाइलिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। सो विद this हमारे सीएसएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। एप्लीकेशन पे आपको एचटीएमएल और सीएसएस के कंबाइंड पीडीएफ दी है टू प्रैक्टिस the MCQs, उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा और अपकमिंग चैप्टर्स के प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आपको वहाँ पे मिल जाएँगे। तो अगर आपको आज की क्लास पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इसी के साथ साथ इसे शेयर भी करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। और PlusMinus exam prep application को आप डाउनलोड कर सकते हैं if you want to purchase the TGT computer science crash course. So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे किसी और चैप्टर के एमसीक्यूज को और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। Thank you so much.